चीन में लग रहा है लाशों का ढेर खत्म होने की कगार पर पहुँच गया है ये दुश्मन देश। एक दिन में साढ़े तीन करोड़ लोगों को हुआ कोरोना, तबाही का सारा मंजर टूटा। चीन में हो रही मौतों से बढ़ गई है चीन, अच्छी स्थिति में है अपना भारत। नए वेरिएंट के ये लक्षण दिखे तो आप तुरंत हो जाए सावधान, फटाफट कर ले ये काम। आपको घबराने की जरूरत नहीं है, सरकार ने कर रखी है पूरी व्यवस्था। जी, देश और दुनिया में कोरोना ने एक बार फिर से आतंक मचा रखा है। कोरोना का ये तांडव देखकर हर कोई डर और तबाही के सारे मंजर टूटकर बिखर गए और एक दिन में साढ़े तीन करोड़ से ज्यादा लोगों को कोरोना हो चुका है। इस आंकड़े ने भारत के साथ साथ पूरी दुनिया के रोंगटे खड़े कर दिए हैं और ये रिपोर्ट चीन की नेशनल हेल्थ कमीशन की बैठक में आई है। आपको बता दें कि चीन की कुल आबादी में अट्ठाईस फीसदी यानी 248 मिलियन लोग इससे संक्रमित हो चुके हैं। चीन में इतना बुरा हाल है कि बेड और दवाई के लिए लोग तरस रहे हैं। अस्पतालों की बाहर लंबी लाइन लगी हुई है। वहीं चीन के ऊपर हमेशा अपने आंकड़े को छुपाने के आरोप लगते आए हैं। हालिया में जो तीन करोड़ से ज्यादा मामले आए हैं, उसने जनवरी 2022 के सभी रिकॉर्ड को धराशायी कर दिया है। कुल मिलाकर चीन में बहुत ही भयावह स्थिति है। लेकिन भारत की बात की जाए तो भारत सरकार ने सभी देशवासियों के लिए बेहतर व्यवस्था कर रखी है और दवाई से लेकर बेड हर एक तरीके से केंद्र की मोदी सरकार और सभी राज्यों की सरकारें अलर्ट पर है। भारत में किसी भी तरीके से दवाई की कोई कमी नहीं है, लेकिन चीन में लगे लाशों के ढेर ने भारत की चिंता बढ़ा दी है। वहीं बीते कल के दिन आगरा में चीन से लौटा शख्स कोरोना संक्रमित पाया गया और देश में यह नया वेरिएंट भारत में एंट्री कर चुका है और अब तक नए वेरिएंट के चार मामले सामने आ चुके हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक गुजरात और उड़ीसा में वेरिएंट के मामले सामने आए हैं। वहीं आपको बता दें कि variant B F seven Omicron B A five संस्करण का सब है। इस वेरिएंट को ओमिक्रॉन स्पॉन के नाम से भी जाना जाता है। बी एफ सेवन सब टाइप को पहली बार अक्टूबर में भारत में देखा गया था। वहीं आपको बता दें कि सब वेरिएंट बी एफ सेवन की सबसे खतरनाक बात यह है कि जिन लोगों को कोरोना का टीका लग चुका है वे भी इससे संक्रमित हो सकते हैं। ये पहले से अमेरिका, ब्रिटेन और बेल्जियम, जर्मनी, फ्रांस जैसे कई देशों में ये काम कर रहा है। वहीं स्वास्थ्य विशेषज्ञों के अनुसार नया सब वेरिएंट पहले के नेचुरल इन्फेक्शन के कारण एक व्यक्ति द्वारा विकसित इम्यूनिटी को जल्दी से बाईपास कर देता है। कोरोना के नए वेरिएंट बी एफ सेवन के लक्षण आपको बता दें कि एक्सपर्ट के मुताबिक इसके लक्षण सामान्य फ्लू के समान होते हैं। इनमें सर्दी, खांसी, बुखार, कफ, बदन दर्द आदि शामिल है। साथ ही ये संक्रमण कम समय में ज्यादा फैलता है। वहीं जानकारों का कहना है कि सार्वजनिक जगहों पर सावधानी बरतना जरूरी है। इसके लक्षण में बुखार, खांसी, गले में खराश, नाक बहना, कमजोरी, थकान जैसे कई हालात भी दिखाई देते हैं। वहीं कुछ संक्रमित व्यक्तियों में उल्टी और दस्त जैसे लक्षण भी दिखाई देते हैं। हालांकि चार पांच दिनों में लोग ठीक हो रहे हैं, लेकिन ट्रांसमिशन रेट बहुत अधिक है, इसलिए भीड़भाड़ वाली जगह पर जाने से बचें। बाहर जाते समय अपने मास्क का उपयोग जरूर करें। वहीं कुछ हेल्थ एक्सपर्ट ने यह भी बताया कि चीन में कोरोना ने जो कहर बरपाया है उसमें वजह यह है कि चीन में अभी तक सभी को कोरोना की वैक्सीन नहीं मिल पाई है। चीन की बुजुर्ग आबादी में बहुत कम लोगों को टीका लगाया गया है। ऐसे में अगर किसी बुजुर्ग को पहले से कोई दूसरी बीमारी है तो कोरोना से संक्रमित होने के बाद उसकी हालत और गंभीर होने के मामले सामने आ रहे हैं।
फिलहाल भारत में आपको घबराने की जरूरत नहीं है, बस भारत सरकार के द्वारा कोरोना गाइडलाइंस को फॉलो करना जरूरी है। सावधानी बरतें, हमेशा बाहर जाते वक्त मास्क लगाएं। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। पेज पर नए हैं तो लाइक और फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।